दोस्तों, आज सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल स्टडी कुल में। आज है 21 नवंबर 2022 और आज के दिन से करंट अफेयर के जितने मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही हर क्वेश्चन से रिलेटेड मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगा, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। वीडियो क्लास में आपसे क्वेश्चन ही पूछूंगा जिसका आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आज के करंट अफेयर के PDF फाइल आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कर सकते हैं। PDF आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर आपको daily current affairs की PDF फाइल मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार को किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किया है? तो अभी नेपाल ने भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार को अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। अब इनको नेपाल ने आमंत्रित किया है, तो आप इस मैप में देखिए, ये है नेपाल और ये है नेपाल का फ्लैग। नेपाल की राजधानी क्या है? काठमांडू। नेपाल की करेंसी क्या नाम है? नेपाली रुपया। नेपाल की राजभाषा क्या है? नेपाली। नेपाल की संसद क्या नाम है? राष्ट्रीय पंचायत। और वर्तमान में नेपाल के राष्ट्रपति कौन है? विद्या देवी भंडारी। और वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? शेर बहादुर देउबा। कौन है? शेर बहादुर देउबा। अच्छा, भारत और नेपाल के बीच में कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? सूर्य किरण डिफेंस एक्सरसाइज। इसको आप याद रखिएगा, ये वेरी इंपॉर्टेंट डिफेंस एक्सरसाइज है, बहुत पूछी जाती है एग्जाम में। तो आप याद रखिएगा कि सूर्य किरण डिफेंस एक्सरसाइज ये भारत और नेपाल के बीच में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रिटेन के महाराजा चार्ल्स तृतीय ने विज्ञान के क्षेत्र में योगदान के लिए किसे प्रतिष्ठित ऑर्डर ऑफ द मेरिट से सम्मानित किया है? तो अभी प्रोफेसर वेंकी रामाकृष्णन को ब्रिटेन के महाराजा चार्ल्स तृतीय ने विज्ञान के क्षेत्र में योगदान के लिए प्रतिष्ठित ऑर्डर ऑफ द मेरिट से सम्मानित किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। आप इसमें देखिए, ये हैं प्रोफेसर वेंकी रामाकृष्णन और इन्हीं को ब्रिटेन के महाराजा चार्ल्स तृतीय ने विज्ञान के क्षेत्र में योगदान करने के लिए इनको प्रतिष्ठित ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कैम्ब्रिज डिक्शनरी का कौन सा word word of the year 2022 बना है? तो अभी कैम्ब्रिज डिक्शनरी का होमर वर्ड ये वर्ड ऑफ द ईयर 2022 बना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। अब ये वर्ड होमर, इसका मतलब क्या है? तो ये एक लोकप्रिय खेल बेसबॉल से संबंधित है, जिसको अभी word of the year 2022 Cambridge dictionary ने घोषित किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चंद्रमा के लिए एक मिशन पर आर्टेमिस 1 रॉकेट किस स्पेस एजेंसी ने लॉन्च किया है?
तो अभी नासा ने चंद्रमा के लिए एक मिशन पर आर्टेमिस वन रॉकेट को लॉन्च किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। अब ये रॉकेट को नासा ने लॉन्च किया है। तो नासा का फुल फॉर्म क्या होता है? National Aeronautic and Space Administration. Hindi में इसे राष्ट्रीय वैमानिक और अंतरिक्ष प्रशासन कहते हैं। नासा की स्थापना कब हुई? उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन में। नासा का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी में। और वर्तमान में नासा के अध्यक्ष कौन है? बिल नेल्सन। अच्छा, नासा का मोट्टो क्या है? For the benefit of all. और ये है नासा का लोगो। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने बाजरा मिशन की शुरुआत की है? तो अभी असम राज्य के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने बाजरा मिशन की शुरुआत की है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। अब ये मिशन की शुरुआत असम सरकार ने की है। तो आप इस मैप में देखिए, ये है असम। अच्छा, असम मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश और वेस्ट बंगाल, इन राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है। और दो देश भूटान और बांग्लादेश, इनके साथ भी अपनी बाउंड्री शेयर करता है। असम की राजधानी क्या है? दिसपुर। असम के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? हिमंत बिस्वा शर्मा। और वर्तमान में गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। कौन है? जगदीश मुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार द्वारा आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड में निदेशक के रूप में किसे नामित किया गया है? तो अभी विवेक जोशी को सरकार द्वारा आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड में निदेशक के रूप में नामित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। आप इस में देखिए, ये हैं विवेक जोशी और इन्हीं को सरकार द्वारा आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड में निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। अब ये आरबीआई में नियुक्त हुए हैं। तो आरबीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? Reserve bank of India. Hindi में इसे भारतीय रिजर्व बैंक कहते हैं। आरबीआई की स्थापना कब हुई? एक अप्रैल 1935 में। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में। और आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में। और वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। और ये 25वें नंबर का गवर्नर है। और ये है आरबीआई का लोगो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कच्चे इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा बना है? तो अभी कच्चे इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश चीन बना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, चीन सबसे बड़ा फर्स्ट नंबर पे है जो कच्चे इस्पात का उत्पादक करता है। और अपना देश भारत देश ये दूसरे नंबर पे है जो कच्चे इस्पात का उत्पादक करता है। अब ये चीन बना है तो आप इस मैप में देखिए, ये है चीन, ये है चीन का फ्लैग। चीन की राजधानी क्या है? बीजिंग। चीन की करेंसी क्या नाम है?
रेनमिनबी। चीन की राजभाषा क्या है? चीनी। चीन की संसद क्या नाम है? National people's Congress. और वर्तमान में चीन के राष्ट्रपति कौन है? जी जिनपिंग। अच्छा, भारत और चीन के बीच में कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? Hand in hand defence exercise. और भारत और चीन को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? मैकमोहन लाइन। तो आप इन दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट को याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तराखंड हाईकोर्ट को नैनीताल से कहाँ पर शिफ्ट कर दिया गया है? तो अभी उत्तराखंड हाईकोर्ट को नैनीताल से हल्द्वानी में शिफ्ट कर दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। अब उत्तराखंड, तो आप इस मैप में देखिए, ये है उत्तराखंड। अच्छा, उत्तराखंड उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश केवल दो राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है और ये दो देश चाइना और नेपाल इनके साथ भी अपनी बाउंड्री शेयर करता है। उत्तराखंड की राजधानी क्या है? उत्तराखंड की दो राजधानी है, कौन कौन सी? देहरादून और गैरसैंण। देहरादून आपकी विंटर कैपिटल है और गैरसैंण समर कैपिटल है। उत्तराखंड के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? पुष्कर सिंह धामी। और वर्तमान में गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। कौन है? गुरमीत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राकेश कुमार का निधन हुआ है, वह कौन थे? तो राकेश कुमार ये एक मशहूर अभिनेता थे और इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। आप इसमें से देखिए, ये हैं राकेश कुमार जिनका भी इक्यासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है और ये एक मशहूर अभिनेता और फिल्मकार थे। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में गांधी मंडेला अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो अभी तिब्बती आध्यात्मिक गुरु हैं दलाई लामा, इनको गांधी मंडेला अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। आप इसे में देखिए, ये हैं तिब्बती गुरु दलाई लामा और इनको अभी हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथन आर्लेकर ने गांधी मंडेला अवार्ड से सम्मानित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईटीटीएफ के एथलीट आयोग में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो अभी शरद कमल ये आईटीटीएफ के एथलीट आयोग में चुने जाने वाले पहले भारतीय बने हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। आप इस में देखिए, ये है शरद कमल जो कि आईटीटीएफ के एथलीट आयोग में चुने जाने वाले पहले भारतीय बने हैं। अब ये आईटीटीएफ में चुने गए हैं तो आईटीटीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? International table tennis federation. Hindi में इसे अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस संघ कहते हैं। आईटीटीएफ की स्थापना कब हुई? 1926 में। आईटीटीएफ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड के लुसाने में। और वर्तमान में आईटीटीएफ के प्रेसिडेंट कौन है? पेट्रा सोलिंग। और वर्तमान में आईटीटीएफ के सीईओ कौन है? स्टीव डेंटन। आप इस में देखिए, ये है आईटीटीएफ के सीईओ स्टीव डेंटन और ये है आईटीटीएफ का लोगो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वतंत्रता सेनानियों की पेंशन को दोगुना करने का फैसला लिया है? तो अभी महाराष्ट्र राज्य सरकार ने स्वतंत्रता सेनानियों की पेंशन को दोगुना करने का फैसला लिया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। दरअसल अभी तक महाराष्ट्र में स्वतंत्रता सेनानियों की जो पेंशन थी वो दस हज़ार मिलती थी, लेकिन अब इसे बढ़ाकर बीस हज़ार कर दिया गया है। अब ये महाराष्ट्र राज्य सरकार ने किया है। तो आप इस मैप में देखिए, ये है महाराष्ट्र। अच्छा, महाराष्ट्र गोवा, कर्नाटक, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और गुजरात, इन राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है। और एक union territory Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli, इसके साथ भी अपनी बाउंड्री शेयर करता है। महाराष्ट्र की राजधानी क्या है? मुंबई। और वर्तमान में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कौन है? एकनाथ शिंदे। और वर्तमान में गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में कब विश्व बाल दिवस मनाया गया है? तो अभी 20 नवंबर को विश्व बाल दिवस मनाया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। अब ये विश्व बाल दिवस ये मनाया क्यों जाता है? तो बच्चों के कल्याण और उनके अधिकार के प्रति लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए हर साल 20 नवंबर को विश्व बाल दिवस मनाया जाता है। और 2022 के लिए विश्व बाल दिवस की थीम है इंक्लूजन फॉर एवरी चाइल्ड। अभी इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो यहाँ पर अभी तक के 1 से 17 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट डे लिखे हुए हैं। आप वीडियो पॉज करिए और वीडियो को पॉज करके सभी शुरुआत से 17 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट को खुद ही पढ़ लीजिए। अगर मैं इसके बारे में बताऊंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी, तो आप वीडियो को पॉज करें और इन सभी नवंबर महीने के इंपॉर्टेंट डे को रिवाइज कर लीजिए। और अब बारी है लास्ट वीडियो में पूछे क्वेश्चन के आंसर की। तो लास्ट वीडियो में आपसे पूछा था, हाल ही में जारी जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो अभी डेनमार्क जारी जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में शीर्ष पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। और आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हाल ही में सीवी आनंद बोस किस राज्य के राज्यपाल बने हैं? ये हैं चार ऑप्शन। इन चारों ऑप्शन से जो भी एक राइट आंसर होगा वो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा हमें लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ एजुकेशन वाले ग्रुप में ज़रूर शेयर करिएगा। और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आप वीडियो डिस्क्रिप्शन और हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। और आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि Daily Current Affairs की वीडियोस अब आपको रोज़ मिलती रहे।